Hello friends, welcome back to my channel Divya help kitchen. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से Colgate को आप यूज़ करके कैसे अपनी स्किन को वाइट, टाइट और ब्राइट कर सकते हैं वो बताऊंगी। तो अभी तक जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी मेरी वीडियोज़ होंगी ना उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएंगी। आप मुझे फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे भी मैं एक्टिव रहती हूँ। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूँगी। तो इस तरीके से सबसे पहले आपको Colgate ले लेनी है। Colgate आपको खुद को पता है कि कितने फ़ायदेमंद होती है। मैं इसके दो चार फ़ायदे आपको गिना भी देती हूँ। अगर आपके कहीं पे जल जाती है, लग जाती है, तो आप Colgate लगाते हो ना तो तुरंत रिलीफ मिलता है। साथ साथ में ये ना हमारे दांतों को सफ़ेद करने में मदद करती है और इसको आप बॉडी पे अप्लाई करोगे ना तो बॉडी को भी वाइट करने में मदद करती है। साथ साथ में अगर आपके कहीं पे जलन हो रही है और अगर सूजन हो चुकी है तो आप Colgate को यूज़ कर सकते हो, सूजन बिल्कुल कम करती है। तो इस तरीके से ये देख सकते हो मैंने Colgate ले ली है। तो अब मैं आपको बता देती हूँ इसको आप हाथों और पैरों के लिए मैनिक्योर पेडिक्योर का काम कैसे करवा सकते हो वो। तो ये मैंने Colgate ले ली है, दस रुपये वाली Colgate है। तो इसमें ना मैंने सबसे पहले क्या किया है, हाथों में इस तरीके से आप देख सकते हो मैंने Colgate डाल दिया है, थोड़ा सा पेस्ट। ये दस रुपये भी नहीं लगे हैं इसको एक बार अटैम्प्ट में। आप बहुत ही आसान तरीके से थोड़ी सी आपको Colgate ले लेनी है हाथों पे और फिर ना आपको अच्छी तरीके से रब करना है। तो आपको इस तरीके से ना रब करना है अच्छी तरीके से। ये मैंने अब मैं दो हाथों के नहीं लगा रही हूँ, मैं एक हाथ के आपको लगा के बताऊंगी इसके कितने अच्छे फ़ायदे होते हैं, कितने अच्छे फ़ायदे आते हैं इसके। तो आपको थोड़ी सी Colgate ले लेनी है और फिर आपको हाथों से अच्छे तरीके से इसको स्क्रब करना है। और मैंने बहुत सारे फेशियल के वीडियो डाल रखे हैं, चेहरे पे आप कैसे फेशियल ग्लो ला सकते हो, तो वहाँ पे आप वो वीडियोस भी आप देख सकते हो। मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक प्रोवाइड करवा दी है। ये केवल मैं हाथों और पैरों के लिए बताऊंगी और आप इसको चेहरे पे लगा सकते हो। अगर आपकी मेरी तरह नॉर्मल स्किन है, तो अगर आपके चेहरे की स्किन सेंसिटिव है तो आप ना बिल्कुल Colgate को स्किप कर सकते हो। मैंने और भी कई सारे वीडियोस डाल रखे हैं तो वो फेशियल के, तो आप वो जाके देख सकते हो, वो भी homemade facial ही है। तो ये देख सकते हो हाथ और पैरों का मैनिक्योर पेडिक्योर तो मैं आपको करना भी बता ही देती हूँ किस तरीके से आपको करना है, किस तरीके से आप अपना कलर वाइट कर सकते हो हाथों का। तो ये इस तरीके से Colgate तो मैंने लगा लिया है, जहाँ जहाँ तक आप देख सकते हो आइए वहाँ वहाँ तक मैंने अच्छी अच्छी तरीके से मसल मसल कर लगा लिया है। तो ये मैंने अब देख सकते हो थोड़ा सा गुनगुना पानी लिया है और ये मैंने साथ साथ में ले लिया Colgate. जो ब्रश होती है ना Colgate करने वाली, वो वाली मैंने ब्रश ले ली है। तो इस तरीके से आपको दोनों ही चीज़ें ले लेनी है। पानी आपको थोड़ा सा गुनगुना ही लेना है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो अब इस पानी में ना थोड़ा सा डालेंगे हम रोज़ वाटर। अगर आपके पास रोज़ वाटर है तो आप रोज़ वाटर डाल सकते हो, नहीं तो आप गुलाब भी डाल सकते हो। तो इसमें मैं थोड़ा सा डाल दूँगी इस तरीके से। और अब जो मैंने पेस्ट लगाया था ना Colgate वाला, उसको पाँच मिनट के लिए रखना है आपको हाथों को, बिल्कुल भी आपको उसमें बिल्कुल हटाना नहीं है, पानी वानी नहीं लगाना है। पाँच मिनट के बाद हम इसका प्रोसेस करेंगे। तो आपको इस तरीके से तो थोड़ा गुनगुना पानी ले लेना है, उसमें रोज़ वाटर डालना है और फिर आपको एक ब्रश ले लेनी है। तो अब पाँच मिनट हो चुके हैं, तो अपना आपको स्क्रब करना है, मसाज करनी है।
तो सबसे पहले तो इसको थोड़ा गीला कर लेंगे Colgate को, क्योंकि जो मैंने पाँच मिनट रखे थे ना तो ये Colgate ना बिल्कुल सूख चुकी थी हाथों पे और इसने पूरी गंदगी टैनिंग रिमूव करने में आप देख सकते हो मदद करेगी अगर आप इसको यूज़ करोगे तो। तो इस तरीके से ये अच्छी तरीके से ना मैं इसको स्क्रब कर रही हूँ ब्रश की हेल्प से गर्म पानी में। इससे बहुत ही अच्छा फेयर कलर आता है। साथ साथ में आपकी जितनी भी गंदगी होगी ना हाथ पैरों की वो निकलेगी। आप इस पैरों पे भी इसी तरीके से ट्राई कर सकते हो, क्योंकि क्या होता है ना, हम शादी पार्टीज़ में कहीं पे भी जाते हैं ना, बाहर भी जाते हैं ना मार्केट वार्केट में, तो क्या होता है चेहरा तो इतना अच्छा ग्लो करता है, बट अगर हाथ पैर ड्राई रहते हैं ना तो वो बिल्कुल दिखने में अच्छे नहीं लगते हैं। तो बिल्कुल ना थोड़ा सा एज ज़्यादा भी लगती है हाथ पैरों की, क्योंकि उसमें wrinkles पड़ जाते हैं हाथों में, हाथों में कालापन हो जाता है सनस्ट्रोक की वजह से। हम चेहरे को बहुत सारी चीज़ें लगा के बचा सकते हैं, बट हाथ पैर ऐसी चीज़ें होती है जो काली पड़ी जाती है सनस्ट्रोक की वजह से। तो आपका सनस्ट्रोक की वजह से अगर डार्कनेस आ रही है ना हाथों पैरों पे, तो ये तो बिल्कुल ख़त्म कर ही देगी। आप इसको नेक पे भी लगा सकते हो अगर आपकी डार्क नेक की प्रॉब्लम है तो। और अगर आपको वीडियो में कुछ भी चीज़ समझ में नहीं आ रही है ना तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो, वहाँ पे आप भी आप पूछ सकते हो मुझसे, मैं आपकी क्वेश्चन और क्वेरी को ज़रूर सॉल्व करने की कोशिश करूँगी। तो इस तरीके से ये नहीं है कि आपने ब्रश ले लिया इस तरीके से Colgate करने के लिए, जैसे आप दांतों को करते हो ना Colgate, उसी तरीके से आपको हाथों को करना है। तो जैसे आपके दांतों को वाइट बनाने में मदद करती है ना Colgate, उसी तरीके से आपके हाथों को भी मदद करेगी। तो ये देख सकते हो गंदगी, ये देख सकते हो कितनी निकली है हाथों में से। मैंने हाथों को अच्छे तरीके से ब्रश से स्क्रब किया बिल्कुल धीरे धीरे। तो इस तरीके से आपको इसको स्क्रब कर लेना है, फिर थोड़ी सी मसाज करनी है, मसलना है आपको, जितनी भी गंदगी है उसको निकालना है और फिर आपको इसको बिल्कुल अच्छी तरीके से ठंडे पानी से धुल लेना है। आपको इतना अच्छा लगेगा ना कि आप खुद भी यकीन नहीं कर पाओगे। और मैंने साथ साथ में ना नेल्स अगर आपको बढ़ाने हैं ना तो नेल्स को भी आपको अच्छी तरीके से साफ़ करना है। तो मैंने नेल्स को भी साफ़ कर लिया था और हाथों को भी साफ़ कर लिया था, इस तरीके से आप देख सकते हो। और मैंने अब इसको ना पानी से बिल्कुल ठंडे और फ्रेश पानी से इसको वॉश कर लिया हाथों को। तो आप देख सकते हो हाथों पे कितनी अच्छी चमक आई है। जितनी भी सनस्ट्रोक की वजह से डार्कनेस थी ना वो बिल्कुल निकल चुकी है। हाथ मेरे को इतने अच्छे लग रहे हैं ना, सॉफ्ट लग रहे हैं हाथ मेरे, थोड़े पहले ड्राई हो रहे थे बट अब इतने अच्छे लग रहे हैं ना हाथ की, मैं आपको क्या बताऊँ। तो आप एक बार ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा, आपको तभी पता चलेगा। तो अब इसमें मैंने थोड़ा सा एलोवेरा जेल ले लिया, तो मैंने एक हाथ पे ट्राई किया है, तो मैं एक हाथ पे इस तरीके से अप्लाई करूँगी एलोवेरा जेल को। और इसको मैं भी रात को ट्राई कर रही हूँ। रात को आपको इस तरीके से ये प्रोसेस करके सो जाना है और इसको ना आपको हफ्ते में चार बार ट्राई करना है रात को। आपको इतने अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे ना कि आप खुद भी शौक हो जाओगे। आप चाहो तो इसको चेहरे पे लगा सकते हो, अगर आपकी दिक्कत नहीं करती हो तो आप नॉर्मली इसी तरीके से आपको चेहरे पे अप्लाई करना है। बट अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आप एक बार डॉक्टर से राय राय लीजिए और एक बार इसको स्किप कर सकते हो। आप बिल्कुल एलोवेरा लगा के भी आप सो सकते हो। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हो हाथ कितने सॉफ्ट और कितने अच्छे लग रहे हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और लोगों तक भी ये इन्फॉर्मेशन जा सके।